हेलो स्टुडेंट्स आपका इसेटी आलन क्लासे से बहुत-बहुत स्वागत है आग मैं आपके लिए एक बहुत भी बढ़ा वीडियो लेके आया हूँ हम लोग वर्शुल हार्डिस कैसे बनाएं इसे आपको पता है कि हम लोग जिस लैप्टाप या डेश्टापके काम कर रहे होते हैं उसमें स्टूरेज लगा होता है जिसी हम लोग हार्डिस की एक कैपसिती होती है और आप उस इसके अंत्रगत जितने भी अपने डेटा चाहें इस्टोर कर सकते हैं तो सपोर्च करिए कि आपका जो लैप्टॉप है या डेस्टाप है उसमें माल लेते हैं कि 500GB का हार्डिस है पर आगे चलके आपको और शक्ता हो रही है कि हमाएं और इस्पेस मिले तो इसका सलूशन यह है कि हमें अब या तो नया हार्डिस परचेस करके अपने लैप्टॉ वन टीबी या टेटराबाइट या टू टेटराबाइट तक आप करेट कर सकते हो और उसमें अपने डेटा को अपने फैलों को आप सुरच्छित रख सकते हो तो आज मैं आपको यही सिखाने वाला हूं कि विंडोज 10 में हम लोग वर्चुल हार्डिस को कैसे बनाते हैं त उसमें माउस का राइड बटन क्लिक करिए और मेनेज में चले जाएगे सरह से मैनेज़ वेट करने पर आपके सामने एक डेलोग बॉक्स अब और और उस dialogue box में आपको बहुत सारे options मिलेंगे, जैसे आप देख रहे होंगे, तो यहाँ पर एक मिला है disk management, तो आप disk management पे click कर दीजे, तो जैसे ही आप disk management पे click करेंगे, तो present time में जो physical hard disk है आपके पास में, उसमें जितने partitions हैं, वो आपको सारे दिखाई पड़ेंगे, और उन आपको इसी के ही side में, एक मिलेगा more action करके, तो आप more action पे click करेंगे, और यहाँ पर आएगा create vsd, virtual hard disk, आप इसके उपर click कर दीजे, तो इस पे click करने पे, आप से वो एक file का नाम पूछेगा, तो होता क्या है कि जो virtual disk आपका बनेगा, उसके identification के लिए आपको एक file का नाम द का एक नाम देना चाहते हैं, वो नाम आप दे सकते हैं, जैसे माल लेते हैं कि मैंने ये नाम G drive को select किया, और G drive में मैं इसका नाम दे देता हूँ, VH दीगर के दे देता हूँ, और उसके बाद यहाँ पर save पे click कर देता हूँ, तो वो path और file का नाम यहाँ लिख जाएगा, अब अगर आप देखो तो यहाँ पर MB लिख के आ रहा है, तो आप इस पे click करिए तो MB, GB, TB, यानि आपने virtual disk को किस में बनाना चाहते हैं, किस unit में, मैंने माल लेते हैं GB ले दिया, अब यहाँ एक unit लिखना होगा, जैसे माल लेते हैं, मैंने 100 GB लिख दिया, मैंने मैं 100 GB त करेंगे, तो एक error आ रहा है, मैं देख लता हूँ क्यों error आ रहा है, तो देखें, यहाँ मैंने एक थोड़ा सा mistake किया था, आपको यहाँ पर अपने file का नाम देना होगा, यहाँ पर आप क्या करेंगे, GB, TB, जो भी लेना चाहते हो ले लिजे, माल लिजे मैंने यहाँ यहा आपको यहाँ पर कई options मिलेंगे, visual hard disk type में, तो आपको यहाँ पर dynamic expanding पर click करना होगा, और उसके बाद आपको यहाँ पर ok पर click करना होगा, तो जैसे ही आप ok पर click करेंगे, तो आप अगर देखेगा, तो एक यहाँ पर disk 1 unknown करके, not in slice करके, यहाँ पर option आ जाएगा, एक इसक इस मिल जाएगा और यह देखे 1500 GB का बन गया है, अब आप यहाँ पर right button click करिए, इन slice में आएगे, तो इन slice में लिखके आ रहा है कि यह disk 1 है, उसके बारे में पूरा detail आ रहा है, अब हमें क्या करना होगा, कि इस disk की formatting करनी होगी, तो आप इसके उपर right button click करिए, new simple value में जा जो disk space है वो है, minimum आपका यह है, आप unit अपने ही साथ से set कर सकते हैं, next पर click करेंगे, अब आप इसके drive का कोई एक नाम दे सकते हैं, जैसे माल लेते हैं, नाम मैं ले लेता हूँ, x ले लेता हूँ, और उसके बाद में आप next पर click करिए, यह file system आप यहाँ से chain कर सकते हैं, next क करिए, और यहाँ पर आप finish पर click कर दीजिए, तो जैसे ही finish पर click करेंगे, तो देखें हमारा एक drive यहाँ पर बनके आ गया है, और वो भी 1.500 GB का है, और इसका जो मैंने नाम लिया है, वो x drive है, तो यह x drive यहाँ पर दिख रहा है, तो अभी हम लोग चलते हैं, इसकी जाज क कर लेते हैं, कि यह drive वास्तों में बनी है कि नहीं बनी है, तो मैं यहाँ से this PC में जाता हूँ, और this PC में जाने के बाद में, अगर आप देखो, तो यहाँ देखें, एक x drive करके आ गया है, और यह 1.500 GB का है, मैंने इसको योज़ कर लिया है, अब मैं यहाँ पर कोई file अगर अभी save करके देख लेता हूँ, तो जैसे मैं G drive में गया, मेरे पास माल लेते हैं कुछ file है, इन file को यहाँ से मैं copy करता हूँ, और आपना जो virtual disk बना है, उसके अंदर मैं इसको paste कर देता हूँ, तो देखें मेरी file इसके अंदर paste हो रहेगे, अब आपको 1.500 GB का एक virtual disk मिल गय है, hard disk, अब आप इसको अच्छे से यूज करिए, मगर यहाँ पर एक बात आपको ध्यान देना होगा, कि जब आप अपने computer को shutdown करेंगे या restart करेंगे, तो जब restart होने के बाद या shutdown होने के बाद दुबारा आप system को आन करेंगे, तो यह X नाम का जो virtual hard disk है, यह आपको नहीं दिखाई पड़ेगा, तो उसको देखने के लिए क्या करना होगा, मैं restart इसले नहीं कर पा रहा हूँ, चुकि मैं video record कर रहा हूँ, आपने system करके देखिएगा, तो अगर वो hide हो जाता है, नहीं दिख रहा है, तो आपको फिर this PC के right button क्लिक करके manage में जाना होगा, और manage के बा यहाँ पर disk management, तो disk management में फिल हाल, अभी मेरा वो X वाला दिखेगा, चुकि मैंने अभी PC को restart इसले डाउन नहीं किया है, जब आप सले डाउन करके fresh on करेंगे, तो यह X वाला नहीं दिखेगा, तो यहाँ more action में जाएंगे, और यहाँ attach vsd मिलेगा, तो आप attach vsd मे जाएं vsd करके नाम दिया था, तो जी राइ में देखे, vsd करके हैं, आपको इस file को select करके open गरना होगा, तो उस file का नाम लिख जाएगा, और जब आप OK करोगे, तो वो disk आपको दिखने लगेगा, तो friends, इसका एक फायदा ये भी आप कह सकते हैं, कि अगर आपने laptop या desktop में अगर कोई unknown people आएगा, तो उसे नहीं पता होगा ना कि आपका virtual disk बना हुआ है, और आपकी जब ज़रोत होगी, तो आप attached vsd में आके अपने file का location ले लेंगे, तो आपको दिखने लेगा, तो है ना friends, बहुत मज़ेदार चीज, आप इसको प्रियो करके देखेगा, अगर क आज का वीडियो में यही समाप कर रहा हूँ, आपका दिन सुब, थैंक्यू